दो, Sant. Tao का साकार रूप, ताओ परंपरा। भूमिका। चीन के युगों पुराने इतिहास के पन्ने पलटते हुए हमें कई राजवंशों के उत्थान और पतन के कारण हुई उथल-पुथल का विवरण पढ़ने को मिलता है। उनमें एक ऐसे विशेष व्यक्तित्व का उल्लेख मिलता है जो हर समय में मौजूद रहा है। वह है ताओ संत। इतिहास लिखे जाने से पहले के युग की धुंधली गहराइयों में झांकने पर भी ताओ संत एक महान व्यक्तित्व के रूप में मौजूद दिखते हैं, जिन्हें उस समय भी पुरातन ही समझा जाता था। ताओ मत से संबंधित सबसे पुराना ग्रंथ आई चिंग है, जिसे लगभग चार हज़ार वर्ष पहले हड्डियों के टुकड़ों पर खुदाई करके लिखा गया था। इस प्राचीन ग्रंथ में शुरू से लेकर अंत तक जिर्रन शब्द का बार-बार उल्लेख मिलता है,
जिसका अर्थ है महान अथवा श्रेष्ठ व्यक्ति।
ध्यान दें, जर का अर्थ है जानना, समझना, जागरूक होना। रन का अर्थ है मनुष्य। इस प्रकार जिर्रन का मूल अर्थ है वह मनुष्य जो जानता है अथवा जो समझता है। आजकल आम तौर पर इसका अनुवाद श्रेष्ठ व्यक्ति किया जाता है। यह शब्द संत अथवा ताओ गुरु के लिए प्रयोग किया जाता है। आई चिंग में पाठक को बार-बार यह सलाह दी गई है कि वह उस महान व्यक्ति से मिले। ताओ मत में अध्यात्म ज्ञान से संपन्न गुरु को अनेक नामों से जाना जाता है, जिनमें से अधिकांश का अर्थ है संत महात्मा। चीनी भाषा में संत महात्मा के लिए आम तौर पर शैनग्रैन शब्द का प्रयोग किया जाता है, जिसका शाब्दिक अर्थ है संत, पुण्यात्मा अथवा महात्मा। इसे तीन मिले-जुले चित्रलेखों में दिखाया गया है। ध्यान दें, चित्रलेख एक चित्र जो वर्णन करता है, जो अर्थ प्रकट करता है। पौराणिक चीनी पुस्तकें चित्रलेखों में ही लिखी जाती थीं। इसमें राजा के चिन्ह के ऊपर मुँह और कान दिखाए गए हैं, जिसका अर्थ है एक श्रेष्ठ अथवा महान व्यक्ति जो परमात्मा की दिव्य वाणी सुनता और बोलता है। यह इस बात की ओर भी संकेत करता है कि संत को इस सृष्टि में एक विशेष कार्य सौंपा गया है और वह है उपदेशक का कार्य। प्राचीन संत लिएट्स कहते हैं।
जीवन प्रदान करना और उसे संरक्षण देना आकाश का कार्य है। भौतिक शरीर बनाना और उसे आधार देना पृथ्वी का कार्य है। दूसरों को उपदेश देना और उन्हें अच्छाई के लिए प्रेरणा देना संत का कार्य है और रची गई वस्तुओं का कार्य है अपने स्वभाव के अनुरूप बने रहना। चीनी भाषा में संत महात्मा के लिए एक और शब्द शनरन का भी प्रयोग किया जाता है, जिसका अर्थ है आध्यात्मिक व्यक्ति, अर्थात वह जो आम सांसारिक जीवन जीते हुए भी आध्यात्मिक सत्य के साथ जुड़ा रहता है। ऐसे संत को कभी-कभी अमर भी कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने मृत्यु की उस विशाल सीमा को पार कर लिया होता है, जिससे पूरी मानव जाति भयभीत रहती है। ऐसे संत के लिए दिव्य, योग्य, आदर्श मनुष्य इत्यादि शब्दों का प्रयोग भी किया जाता है। ताओ संबंधी रचनाओं में जब सम्राट अथवा शासक का उल्लेख आता है, तब उसका अर्थ प्रायः संत ही होता है। उदाहरण के लिए प्राचीन धर्म ग्रंथ ताओ ते चिंग में जब सम्राट को ब्रह्मांड की चार महान शक्तियों में से एक कहा गया है तो उसका संकेत संत की ओर ही है। ताओ महान है, आकाश महान है, पृथ्वी महान है, सम्राट भी महान है। सृष्टि में बस चार ही महान हैं, महान सम्राट उनमें से एक है। ताओ संत अथवा गुरु को सम्राट कहकर पुकारने की प्रथा तीन शासकों तथा पाँच सम्राटों के समय से चली आ रही है। लोक कथाओं के अनुसार इनका शासनकाल लगभग 3500 ईसा पूर्व से 2000 ईसा पूर्व के बीच रहा है। कहा जाता है कि प्राचीन काल के इन शासकों ने ताओ का विकास करने के लिए अपना पूरा जीवन समर्पित कर दिया। ताओ की अंतर्मुख साधना को प्रायः ताओ का विकास करना कहा जाता है। ताओ अथवा मार्ग के साथ एक हो जाने के फलस्वरूप उन्होंने शासन किए बिना ही शासन किया, नेतृत्व किए बिना ही नेतृत्व किया और इसी कारण लोग शांति और आपसी तालमेल का आनंद लेते रहे। इन शासकों में सबसे अधिक आदरणीय पीत सम्राट हुआंग डी थे, जिनका शासनकाल दो हज़ार छह सौ सत्तानवे ईसा पूर्व से दो हज़ार पाँच सौ।
ईसा पूर्व तक माना जाता है। पीत सम्राट को लोगों के जीवन में अनेक प्रकार का सुधार लाने का श्रेय दिया जाता है, जैसे कि खेती-बाड़ी अर्थात पाँच अनाज पैदा करना, पशुपालन, आश्रय स्थलों का निर्माण, ज्योतिष विज्ञान, कैलेंडर, लेखन पद्धति इत्यादि। ताओ संबंधी बहुत सी शिक्षाप्रद कथाओं में पीत सम्राट का उल्लेख आता है और वह अपनी नम्रता, सहजता तथा स्वाभाविकता द्वारा सदैव संतों की विवेकशीलता का एक आदर्श उदाहरण प्रस्तुत करते हैं। आरंभिक काल के ताओ संत। ताओ मत की जड़ें इतिहास के लिखे जाने से पहले भी मौजूद थीं, परंतु आमतौर पर माना जाता है कि दार्शनिक और आध्यात्मिक विचारधारा के रूप में इसका आरंभ 500 ईसा पूर्व के आसपास लाओत्स और उनके द्वारा लिखी गई पुस्तक ताओ ते चिंग के साथ हुआ। कहा जाता है कि जब लाओत्स ने संसार से संन्यास लेने का निश्चय किया तो वह पश्चिम की ओर निकल पड़े। जैसे ही वह पहाड़ को लांघकर दूसरी ओर पहुँचे तो घाटी के रक्षक ने उन्हें रोक लिया और उन्हें अपना उपदेश लिखने के लिए कहा, ताकि यह उपदेश कहीं खो ना जाए। परिणाम स्वरूप उनकी प्रसिद्ध पुस्तक ताओ ते चिंग की रचना हुई। इसमें लाओत्स ने सरल काव्यमयी भाषा में ताओ से संबंधित गूढ़ परम सत्य को प्रकट किया है। वह ताओ संत अथवा गुरु के व्यक्तित्व की और उस जीवन शैली की चर्चा करते हैं, जिसके द्वारा मनुष्य ताओ के साथ तालमेल करने और उसके प्रति जागरूक होने के योग्य हो जाता है। लाओत्स तथा उनके शिष्यों द्वारा और उनके बाद की कुछ शताब्दियों में आने वाले संतों द्वारा लिखे गए ग्रंथों में ताओ संत के व्यक्तित्व के बारे में बड़ी बारीकी से बताया गया है। लाओत्स का शिष्य माने जाने वाले संत वुनत्स ने authentic scripture of pervading mystery नामक पुस्तक लिखी है, जिसे अक्सर केवल वुनत्स ही कहा जाता है। ध्यान दें, इसी प्रकार ताओ ते चिंग को कभी-कभी लाओत्स भी कहा गया है। जवान जत्स की संकलित रचनाओं को अक्सर जवान जत्स कहा जाता है और लिएट्स की रचना को लिएट्स कहा जाता है।
यह तीन धर्म ग्रंथ ताओ मत की दार्शनिक विचारधारा का आधार हैं। हालाँकि इस तथ्य पर भी विवाद है कि ये संत वास्तव में हुए भी हैं अथवा एक विशेष विचारधारा से संबंधित रचनाओं का संकलन करने के बाद में उन्हें इन संतों के नाम के साथ जोड़ दिया गया। संतों के इस गूढ़ मार्ग संबंधी ज्ञान संपन्न उपदेश से भरपूर यह पुस्तक लाओत्स के कथनों का संकलन है। हर कथन इन शब्दों से आरंभ होता है। लाओत्स ने कहा। उदाहरण के लिए, लाओत्स ने कहा, जहाँ तक संतों के भ्रमण की बात है, वे पूर्ण शून्य में चलते हैं और अपने मन को महान शून्य में घूमने देते हैं। वे प्रथाओं से परे होते हैं और वहाँ से निकलते हैं जहाँ कोई प्रवेश द्वार नहीं है। वे अनाहत शब्द को सुनते हैं और निराकार को देखते हैं। वे समाज के दबाव में नहीं होते और ना ही समाज के रीति रिवाजों से बंधे होते हैं। लाओत्स के कुछ शताब्दियों के बाद हुए जोआन जत्स और लिएट्स नामक दो संतों द्वारा लिखी पुस्तकों में ताओ मत के गुरुओं और उनके शिष्यों का स्पष्ट रूप से वर्णन किया गया है। एक सच्चे संत के गूढ़ और अवर्णनीय व्यक्तित्व का वर्णन करने का प्रयास करते हुए जवान जत्स और लिएट्स ने अक्सर अपने आंतरिक ज्ञान को कथा कहानियों के रूप में प्रस्तुत किया है। कुछ हंसाने वाली, कुछ चौंकाने वाली और कुछ दुविधा में डाल देने वाली एक के बाद दूसरी कहानी सुनाते हुए वे ताओ के जिज्ञासु के लिए गुरु की अत्यधिक आवश्यकता के बारे में समझाने के बजाय उसका चित्र प्रस्तुत करते हैं, जिनमें कहीं हमें डगमगाता हुआ भावी शिष्य दिखाई देता है तो कहीं शिष्य को बहलाकर या झकझोर कर समझाते हुए गुरु दिखाई देते हैं और कहीं बिना शब्दों के स्वयं एक उदाहरण बनकर सिखाते हुए गुरु नज़र आते हैं। ताओ मत के अनेक पहलू। विकास के अलग अलग चरणों से गुजरते हुए ताओ मत ने कई रूप धारण कर लिए हैं। इसको एक धर्म, एक दार्शनिक विचारधारा, एक कुशल स्वास्थ्य प्रणाली, एक जोखिम भरा जादू, एक रहस्यमय मार्ग अथवा यह सब कुछ समझा जा सकता है।
यह केवल एक ही मूल धर्म ग्रंथ पर आधारित नहीं है, बल्कि इसके धार्मिक साहित्य में कई अलग-अलग पहलू प्रकट हुए हैं। 1444 ईसा पूर्व में मिंग शासन काल के दौरान ताओ मत का जो धार्मिक साहित्य सामने आया है, उसमें लगभग 5300 रचनाएँ शामिल हैं। इस अध्याय में ताओ मत के आध्यात्मिक पहलू और अपने शिष्यों तक आध्यात्मिक सत्य को पहुँचाने में गुरु की भूमिका पर ध्यान केंद्रित किया गया है। हालाँकि ताओ मत के कुछ अन्य प्रमुख पहलुओं का संक्षिप्त विवरण भी ताओ संतों के बारे में चर्चा करने के लिए संदर्भ के रूप में सहायक हो सकता है। लाओत्स के लगभग 500 वर्ष बाद ताओ मत एक लोकप्रिय धर्म के रूप में विकसित हो गया। कुछ समय तक तो इसे राष्ट्र धर्म भी माना गया। धर्म के रूप में इसकी धारणाओं, रीतियों और धार्मिक क्रियाओं में आरंभिक काल के ताओ मत, कन्फ्यूशियस मत, बौद्ध धर्म और शामानी धर्म का प्रभाव स्पष्ट दिखाई देता है। ध्यान दें, शामानी धर्म जो प्रेत आत्माओं को बुलाते हैं। इसके साथ ही इसमें लोक संस्कृति से जुड़ी परंपराएँ और पौराणिक कथाएँ भी शामिल हैं। पुजारी वर्ग स्क्रॉल अर्थात हस्तलिखित दस्तावेज, प्रार्थना, लिखित चिन्ह और दिव्य नाम का प्रयोग करता रहा है, जिन्हें परिवारों में एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को दिया जाता है। हालाँकि ताओ मंदिरों में नियमित रूप से पुजारी और जनसाधारण जब महान संतों की वाणी का जाप करते हैं, तब उनके मंत्र जाप से पता चलता है कि आज भी ताओ मत का मूल आधार रहस्यवाद ही है। इस लोकप्रिय धर्म के साथ ही बहुत सी गूढ़ परंपराएँ भी विकसित हुईं, जिनमें कुछ ऐसे अभ्यास शामिल थे जिनका उद्देश्य आंतरिक ऊर्जा द्वारा शारीरिक स्वास्थ्य और शक्ति में सुधार लाना था। इनमें थाई ची, ची गोंग और कुछ अन्य मार्शल आर्ट सबसे अधिक प्रसिद्ध हैं। बहुत से ताओ संतों की शिक्षा में स्वास्थ्य के साथ-साथ शारीरिक ऊर्जा तथा मानसिक प्रवृत्तियों के आपसी संबंध के गूढ़ ज्ञान को बारीकी से समझाया गया है। कहा जाता है कि पीत सम्राट द्वारा लिखी गई येलो एम्परर्स इनर कैनन नामक पुस्तक ताओवादियों के स्वास्थ्य संबंधी ज्ञान और प्राचीन चीनी औषधियों का मूल आधार है।
इसके अतिरिक्त ताओ के कुछ अनुयायियों ने सम्मोहनी विद्या का अभ्यास करके अपने अंदर कुछ मायावी और अलौकिक शक्तियाँ जागृत कर लीं। वे कीमियागरी में रुचि लेने लगे और अलग-अलग पदार्थों को सोने में बदलने के ढंग खोजने लगे। उन्होंने धातुओं और अन्य पदार्थों को मिलाकर ऐसे पदार्थ बनाए जिनका सेवन वे अमर होने के लिए या फिर लंबी आयु प्राप्त करने की आशा से किया करते थे। ये अभ्यास वास्तव में बहुत जोखिम भरे होते थे। विष द्वारा कई व्यक्तियों की मृत्यु होने के कारण टैंग वंश के अंत और सेंग वंश के आरंभ तक इस प्रकार की कीमियागरी की लोकप्रियता समाप्त हो गई। हालाँकि ताओ मत एक लोकप्रिय धर्म के रूप में विकसित हो गया और ताओ को मानने वाले कुछ लोगों का कीमियागरी तथा जादूगरी के अभ्यास की ओर झुकाव हो गया। फिर भी लाओत्स, लिएत्स और जुआनज़त्स के आध्यात्मिक और दार्शनिक उपदेश ताओ मत की शिक्षा का आधार बने रहे। ताओ संत सद्गुरु पीढ़ी दर पीढ़ी अपने शिष्यों को ऐसे अभ्यास, ऐसी जीवन शैली तथा मन को साधने के ऐसे तरीके बताते रहे जिनके द्वारा वे ताओ के प्रति जागरूक हो जाएँ। ताओ मत की मठ परंपरा ने आध्यात्मिक साधना के लिए अनुकूल वातावरण तैयार करने में सहयोग दिया है। इन आध्यात्मिक संगठनों में रहकर अभ्यासी, प्रमुख भिक्षु या भिक्षुणी के मार्गदर्शन के अनुसार आंतरिक साधना और अन्य आध्यात्मिक अभ्यास करके ताओ का विकास करते हैं। उदाहरण के लिए च्वेंजन अर्थात परम सत्य नामक मठ परंपरा के साधक आश्रम में रहने का संकल्प करते हैं, जहाँ वे बादलों के मार्ग का अनुसरण करते हैं। इसमें ध्यान में बैठना, मन को एकाग्र करना और स्वभाव में संतुलन तथा तालमेल बनाए रखना शामिल है। च्वेंजन मंदिरों में अक्सर गूढ़ आध्यात्मिक वाणी का जाप करते हुए भिक्षुओं अथवा भिक्षुणियों की आवाज़ गूंजती रहती है, जैसे कि चिंग जिंग जिंग, अर्थात शांति और पावनता का धर्म ग्रंथ की यह वाणी। मनुष्य की आत्मा को पावनता प्रिय है, किंतु मन उसमें बाधा डालता है।
मनुष्य के मन को शांति प्रिय है, किंतु इच्छाएँ उसके आड़े आती हैं। त्याग दो इच्छाएँ सदा के लिए और मन शांत हो जाएगा। अपने मन को निर्मल करो, आत्मा स्वयं निर्मल हो जाएगी। फिर धीरे धीरे ताओ में प्रवेश करो। जब सच्चे ताओ में प्रवेश करोगे, तब वह प्राप्त हो जाएगा। ताओ मठ चाहे स्त्रियों के लिए हो या पुरुषों के लिए या फिर दोनों के लिए हो, ये अक्सर ऊँचे पहाड़ों पर बनाए जाते हैं। पहाड़ की चोटी पर बनी इस इमारत को, जिसमें या तो केवल एक साधक या साधकों का समुदाय रहता है, ग्वान कहते हैं, जिसका शाब्दिक अर्थ है निगरानी करना, ध्यान से देखना। आमतौर पर इसका अनुवाद बारादरी या चबूतरा किया जाता है, अर्थात एक ऐसी मीनार जहाँ से दूर दूर तक देखा जा सकता है। चीन में पहाड़ों को पवित्र माना जाता है। आध्यात्मिक साधना की कई शाखाओं अथवा संत जनों की वंशावलियों को उस पर्वत के नाम से जाना जाता है जहाँ से उनका आरंभ हुआ या जहाँ वे अब रहते हैं। उदाहरण के तौर पर माओशान साधना पद्धति का अर्थ है साधना की वह पद्धति जो माओ पर्वत पर सिखाई गई थी, या फिर हुआशान विधि जो आध्यात्मिक साधना की वह पद्धति है जिसका आरंभ हुआ पर्वत पर हुआ था। वास्तव में उच्च कोटि के ताओ संतों के बारे में आम लोगों की धारणा है कि वे ऊँचे पर्वत शिखर पर रहते हैं। पहाड़ों के स्वच्छ, निर्मल तथा उत्तम वातावरण में सांस लेते हैं और प्रातः काल में पर्वत शिखर पर खिले नन्हे फूलों पर पड़ी ओस की बूंदों का सेवन करके जीवन निर्वाह करते हैं। अमर कहलाने वाले ताओ संत महात्माओं का वर्णन करते हुए जवान जत्स उनकी ऐसी मोहक छवि प्रस्तुत करते हैं जो युगों से चीनियों की कल्पना में बसी हुई है। ये अमर संत शरीर के दायरे में रहते हुए भी शरीर की सीमाओं से बंधे नहीं हैं। वे अनंत शक्ति के स्वामी हैं, परिपूर्ण हैं। बहुत दूर मियाओ कूच पर्वत पर एक मनमोहक अमर पुरुष रहता है। दूध की तरह सफ़ेद और गुलाबी रंगत वाला वह अमर पुरुष इतना सुंदर और मनोहर है, उसका आचरण इतना सहज है, मानो किसी कन्या ने यौवन में कदम रखा हो।
वह अन्न नहीं खाता, केवल शुद्ध वायु का सेवन करता है और ओस के कणों को पीता है। फिर भी वह उड़ने वाले ड्रैगन समूह को हाँक सकता है और बादलों पर सवार होकर चार समुद्रों की सीमाओं से परे जा सकता है। वह अपनी आध्यात्मिक शक्ति को इस ढंग से केंद्रित कर सकता है जिससे वह हर प्रकार के दोषों के प्रभाव को दूर कर सके और शुभ फल दे सके। हालाँकि ताओ मत का आध्यात्मिक अभ्यास केवल पर्वत शिखरों पर बने मठों में ही नहीं किया जाता, बल्कि ताओ संत शहरों और नगरों में भी रहते हैं। यहाँ पर साधारण सांसारिक जीवन के बीच में रहते हुए भी अलग-अलग वंश परंपरा के गुरु अपने उन शिष्यों को उपदेश देते हैं जो अध्यात्म के साथ-साथ अपनी पारिवारिक जिम्मेदारियाँ भी निभा रहे हैं। ऐसे संत के लिए अपने आप को जनसाधारण से अलग रखने का विचार व्यर्थ का दिखावा लग सकता है। ताओ मत के धर्म ग्रंथों में बताया गया है कि ताओ संत निश्चिंत और सहज ढंग से बिना किसी दिखावे के जीवन बिताते हैं। वास्तव में महान संत शहरों की चहल-पहल में भी लोगों की नजरों से छिपे रह सकते हैं। ताओ गुरु लियो आई मिंग इस बारे में कहते हैं, संसार में घुल मिल जाना और साथ ही आंतरिक प्रकाश से जुड़े रहना उस महान संत का कार्य है जो शहर में रहते हुए भी छिपा रहता है। सच्चाई तो यह है कि ऐसे सतगुरु ही सच्चे संन्यासी हैं, भले ही वह लोगों से घिरे रहते हैं। ग्यारहवीं शताब्दी के संत जोंग बोडुआन ने भी कहा है, हमें इस बात की जानकारी होनी चाहिए कि महान संन्यासी शहर में रहते हैं। उनकी खोज मत करो जो पहाड़ों पर या घने जंगलों में रहते हैं और त्यागी होकर एकांत जीवन व्यतीत करते हैं। महान संन्यासी शहरों में रहते हैं और एकांत में जीवन बिताने वालों से कहीं ज्यादा श्रेष्ठ होते हैं। संत अनादि होते हैं। वर्तमान समय में ताओ गुरु न केवल बीजिंग की हलचल में रह सकते हैं, बल्कि बाहर से अत्यंत साधारण दिखने के कारण वे सैन फ्रांसिस्को, टोरंटो, लंदन या किसी दूसरे पश्चिमी शहर में भी छिपे रह सकते हैं।
बिना किसी शानो शौकत के साधारण वेशभूषा में शांत, सहज दिखने वाला एक आधुनिक गुरु उन ताओ गुरुओं का वंशज हो सकता है, जिनकी वंशावली सदियों से चली आ रही है। एक तरह से यह कहा जा सकता है कि ताओ संत का अस्तित्व इतिहास की सीमा से परे है। ताओ संत आज भी वैसे ही साकार रूप में मौजूद हैं और गंभीर व्यक्तित्व के स्वामी हैं, जैसे कि चार हज़ार वर्ष पूर्व थे। जब आई चिंग को हड्डियों पर खुदाई करके लिखा गया था, जिस प्रकार इस परिवर्तनशील संसार में ताओ परिवर्तन रहित है, उसी प्रकार संत भी परिवर्तन रहित हैं। इस प्रकार इस मार्ग अर्थात ताओ के साथ संपर्क एक गाड़ी की धुरी के समान है, जो खुद आगे नहीं सरकती और उसी केंद्र पर बिना रुके घूमती रहती है। फिर भी गाड़ी को हज़ारों मील की यात्रा के योग्य बना देती है। इसी तरह जब संत सतगुरु इस मार्ग अर्थात ताओ को साकार कर लेते हैं, तब वे परिवर्तन के संपर्क में आने पर भी स्वयं परिवर्तन रहित अवस्था में लौट आते हैं। वे बिना कोई करामात दिखाए कार्य करते हैं। ताओ मत के प्राचीन धर्म ग्रंथों में अपनी शिष्य मंडली से घिरे एक सफ़ेद दाढ़ी वाले पूजनीय संत की कल्पना को धुंधला और पौराणिक मानकर हम उसका महत्व नहीं समझ पाते हैं। परंतु जो भी व्यक्ति सच्चे मन से ताओ के मार्ग के बारे में जानना चाहता है, उसे आज भी गुरु की उतनी ही आवश्यकता है जितनी लाओत्स के समय में थी। ताओ मत के गूढ़ धर्म ग्रंथों का अंग्रेज़ी में अनुवाद करने वाली आधुनिक समय की मुख्य अनुवादक ईवा वोंग का उदाहरण हमारे सामने है। वह लिखती हैं, हांगकांग में अपने बचपन से ही मुझे ताओ संतों और सिद्ध पुरुषों की कथाएँ मंत्रमुग्ध कर देती थी। चौदह वर्ष की आयु में जब उनकी सहेलियाँ रोमांचक कविताओं और उपन्यासों की ओर आकर्षित हो रही थीं, तब उनका ध्यान आश्चर्यजनक रूप से
जवानजत्स और हवाए नानत्स।
की ताओ विचारधारा की ओर खींचा जा रहा था।
ध्यान दें, हवाई नानत्स ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी का धर्म ग्रंथ है, जिसमें बहुत से विषयों पर ताओ मत और कन्फ्यूशियस के विचारों को मिलाकर प्रस्तुत किया गया है। रिश्ते में उनके एक दादा ने आई चिंग और फेंग शुई के सिद्धांतों के अध्ययन में उनकी सहायता की। हालाँकि उन्होंने खुद भी ताओ मत के गूढ़ ग्रंथों में दिए गए सिद्धांतों को पढ़ने का प्रयास किया, लेकिन मुझे बताया गया कि अगर मैं वास्तव में ताओ मत का अभ्यास सीखना चाहती हूँ तो मुझे किसी ताओ गुरु की तलाश करनी होगी। किशोर अवस्था में ईवा वोंग को जो सलाह दी गई, वही सलाह पिछले हज़ारों वर्षों से ताओ मत के असंख्य अनुयायियों को बार-बार दी जाती रही है कि अगर आप ताओ मत की शिक्षा के प्रति गंभीर हैं तो आपको ताओ गुरु की आवश्यकता है। ईवा वोंग को भी अपने से पहले हुए ताओ के अनेक अनुयायियों की तरह गुरु की खोज करने में कई वर्ष लगे। अंत में जो व्यक्ति उनका गुरु बना, उसके साथ ईवा वोंग की मुलाकात ना तो हांगकांग में हुई और ना ही चीन के पहाड़ी इलाके में। आश्चर्य की बात है कि यह मुलाकात न्यूयॉर्क प्रांत के बफलो नामक शहर में हुई। वह याद करती हैं, सन 1981 की बसंत ऋतु में मैं उस व्यक्ति से मिली जिसने हमेशा के लिए मेरे जीवन की दिशा ही बदल दी। पहली मुलाकात से ही मुझे यह आभास हो गया था कि यही व्यक्ति मेरा गुरु होगा और मैं अपनी आध्यात्मिक जागृति और उन्नति के लिए इस व्यक्ति पर विश्वास कर सकती हूँ। जिस आपसी स्वीकृति और विश्वास ने गुरु शिष्य के बीच रिश्ता बनाया था, वह मज़बूत होता गया। शीघ्र ही उन्हें अपने गुरु को शिफू अर्थात आदरणीय गुरु कहने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। इस अध्याय में इस प्रश्न पर विचार किया गया है कि संत अथवा ताओ गुरु किसे कहते हैं। शिष्य बनने के बारे में भी चर्चा की गई है कि शिष्य कैसे संत से शिक्षा ग्रहण करने के लिए पूरी तरह तैयार होते हैं। अंत में इस विषय पर चर्चा की गई है कि संत अपने शिष्यों को किस प्रकार ताओ के मार्ग का उपदेश देते हैं। संत की पहचान।
वह कौन सा विशेष गुण है जो किसी संत को संत बनाता है? वह अद्भुत व्यक्ति कौन है जो परिवर्तन के बीच में रहते हुए भी परिवर्तन रहित रहता है? ताओ मत का अनुयायी कह सकता है कि संत वह है जिसका परिपूर्ण ते बिना किसी बाधा के उसके अंतर में ताओ को प्रवाहित होने देता है। उसका हर कार्य ताओ द्वारा ही संचालित होता है। इसलिए ताओ मत में संत का वर्णन कैसे किया गया है, यह समझने के लिए हमें ते और ताओ इन दो प्रमुख शब्दों को समझना होगा। लाओत्स की पुस्तक ताओ ते चिंग ताओ मत की एकमात्र सबसे अधिक महत्वपूर्ण पुस्तक है, जिसका सीधा सा अर्थ है ताओ और ते की पुस्तक। इस पुस्तक के शीर्षक के अलग-अलग अंग्रेज़ी अनुवादों द्वारा यह बात तुरंत स्पष्ट हो जाती है कि ताओ और ते शब्दों का अनुवाद करना एक चुनौतीपूर्ण कार्य है, जैसे कि the book of truth and virtue, the way and its power, the way of life और अन्य कई शीर्षक। ताओ। ताओ शब्द का अनुवाद है मार्ग। चीनी चित्रलिपि में ताओ शब्द दो चित्रलेख बनाकर लिखा गया है। इस चित्रलेख में सिर के पास एक पांव दिखाया गया है, जिसका सांकेतिक अर्थ मार्ग, रास्ता अथवा राह है। चीन में आम बोलचाल की भाषा में ताओ शब्द का प्रयोग किसी खास जगह की दिशा बताने जैसी साधारण सी बात के लिए भी किया जा सकता है, या इसका गूढ़ अर्थ सही दृष्टिकोण और किसी कार्य को सही ढंग से करना भी हो सकता है। इसके अलावा हम यह भी कह सकते हैं कि ताओ हमारे जीने का तरीका है, हमारी आंतरिक अवस्था है। हालाँकि ताओ मत में आध्यात्मिक दृष्टिकोण से ताओ का अर्थ अपनी मूल प्रकृति की ओर या अपने दिव्य स्रोत की ओर लौटने का मार्ग माना जाता है। इसलिए कभी-कभी ताओ मत को आकाश का मार्ग भी कहा जाता है। ताओ मत में ताओ केवल उस दिव्य स्रोत तक पहुँचने का मार्ग ही नहीं है, बल्कि वह स्वयं दिव्य स्रोत है।
ताओ अनादि है, इस सृष्टि की उत्पत्ति का मूल स्रोत है। सृष्टि में प्रत्येक वस्तु परिवर्तनशील है। यहाँ हर चीज़ पैदा होती है, बढ़ती है और फिर क्षीण होते होते अंत में नष्ट हो जाती है। केवल ताओ ही वह शक्ति है जो इस सारे परिवर्तन को गति देती है, परंतु स्वयं शाश्वत और परिवर्तन रहित है। ताओ गुरु उपदेश देते हैं कि ताओ वह शाश्वत शक्ति है जो इस पूरे संसार का मूल आधार है। वह ना दूर है और ना ही पहुँच से परे है, बल्कि वह हमारे बहुत निकट है और हमारे हर कदम, हर सांस में मौजूद है। वह शक्ति सर्वव्यापक है। आमतौर पर ताओ शब्द का प्रयोग साधारण मार्ग के लिए और आध्यात्मिक रूप से मार्ग के लिए भी करने का भाव एक तरह से ताओ मत के सार को दर्शाता है, जो सरल चित्त रहने और प्रकृति के साथ तालमेल बनाए रखने पर बल देता है। जवान जत्स ने भी कहा है, ताओ सब जगह है, श्रेष्ठ में है, निम्न में है, यहाँ तक कि चींटियों में भी है और मल मूत्र में भी है। ताओ शब्द का अलग-अलग अर्थ अनुवादक को उलझा देते हैं। कई बार लगता है कि यह प्रकृति की ओर संकेत कर रहा है। कभी-कभी इसका प्रयोग एक समीप रहने वाली मार्गदर्शक चेतना या दिव्य सत्ता के लिए किया जाता है और कभी इसका अर्थ समस्त रचना का रहस्यमय स्रोत या सृष्टिकर्ता होता है। अन्य वर्णात्मक शब्द जिनका प्रयोग ताओ मत को मानने वाले अक्सर इस शक्ति का वर्णन करने के लिए करते हैं, वे हैं वह एक पूर्ण सहज अवस्था, अनाम सहज अवस्था, आधार, दिव्य स्रोत, महान सर्वव्यापी शक्ति या आदि पूर्वज। ताओ मत के अनुसार मार्ग का अर्थ है हमारा स्वयं से और बाहरी संसार से व्यवहार करने का तरीका और वह तरीका जिससे हम आंतरिक साधना द्वारा अपना आध्यात्मिक स्रोत खोजते हैं। इसमें जीवन के आंतरिक और बाहरी दोनों पहलू शामिल हैं। इससे यह स्पष्ट हो जाता है कि कुछ धर्म ग्रंथों में संतों को दोहरी चाल चलने वाला क्यों कहा गया है, अर्थात जो धरती पर तथा आकाश में एक ही समय में चल रहा है।
ऐसी दोहरी चाल वही चल सकता है, जिसकी अंतरात्मा ताओ में लीन हो चुकी हो, जिसके बाहरी कार्य सदैव पूरी तरह से ताओ के अनुरूप होते हैं। ताओ ते चिंग के पहले पद में लाओत्स कहते हैं कि सृष्टि का बाहरी रूप और आंतरिक ताओ दोनों एक ही हैं और सब कुछ मियाओ मियाओ है, जिसका अनुवाद रहस्य पर रहस्य अथवा दोहरा रहस्य है। यह दोहरा रहस्य केवल अनुभव द्वारा समझा जा सकता है, धारणाओं पर टिके ज्ञान द्वारा नहीं। विचारों से मुक्त मन स्वयं में विलीन होकर ताओ के सार को देखता है। विचारों से भरा हुआ मन अपनी ही धारणाओं में खोया इस संसार का ही रूप देखता है। ताओ और यह जगत अलग-अलग लगते हैं, किंतु वास्तव में दोनों एक हैं। अंतर केवल इसमें है कि हम दोनों को क्या कहकर पुकारते हैं। कितनी गहरी और गूढ़ है यह एकता, कितनी अथाह है, कितनी महान है। यह सत्य सत्य से भी परे है, छिपे हुए के अंदर छिपा हुआ है। यह सभी अचंभों की ओर ले जाने वाला मार्ग है, समस्त रचना के सार का प्रवेश द्वार है। ते चीनी अक्षर ते, जिसको दे भी लिखते हैं, का उच्चारण देह भी किया जाता है। चीनी भाषा में ते तीन चित्रलेखों को इकट्ठा करके बना है। एक घुमावदार रेखा के साथ-साथ दस आंखें, मनुष्य का हृदय और आगे कदम बढ़ाता हुआ पांव। दस आंखों और एक घुमावदार रेखा का चित्र संकेत करता है कि यदि दस आंखें एक रेखा को ध्यान से देखें तो वह पूरी तरह सही बनाई जा सकती है। हृदय का संकेत प्रेम और निष्ठा की ओर है और पांव गति दर्शाता है। अतः इस चित्रलेख का अर्थ है, सच्चाई के साथ कर्म करने से पूर्णता प्राप्त होती है या प्रेम और सच्चाई द्वारा हृदय शुद्ध हो जाता है। चीनी भाषा का यह चित्रलेख बहुत कुछ प्रकट करता है। ते संसार के सभी पदार्थों का मूलभूत स्वभाव है।
मार्गदर्शन करने वाली उनकी आंतरिक शक्ति है। उदाहरण के लिए एकदम सीधा और खोखला होना, मज़बूत तथा लचीला होना और अनेक प्रकार से लोगों के काम आना बाँस के वृक्ष का ते है। ते का अनुवाद प्राय सद्गुण या शक्ति के लिए किया जाता है, लेकिन ये दोनों शब्द ते का पूरा अर्थ स्पष्ट नहीं कर पाते हैं। संत महात्माओं के दृष्टिकोण से ताओ और ते एक ही अखंड शक्ति के दो पहलू हैं। ताओ सभी प्राणियों को जन्म देता है और ते उनका मार्गदर्शन करता है, उन्हें संपूर्ण करता है और जीवन के रंगमंच पर उनके अपने प्रदर्शन द्वारा उन्हें पूर्णता की अवस्था तक पहुँचा देता है। ताओ ते चिंग के एक पद में यह स्पष्ट किया गया है कि किस प्रकार ताओ और ते सभी जीवात्माओं के अंतर में एक साथ गतिशील हैं। अतः ताओ से ही सब पदार्थ उत्पन्न होते हैं। सद्गुण अर्थात त के द्वारा पोषित होते हैं, विकसित होते हैं, संभलते हैं, आश्रय पाते हैं, आश्वासन पाते हैं, बढ़ते हैं और सुरक्षित रहते हैं। प्रत्येक जीवात्मा के अंतर में जो ते है, वही उसे ताओ की खोज करने की प्रेरणा देता है। फिर भी हर पल ते ताओ की खोज में है। यही गतिविधि सृष्टि का मार्गदर्शन करती है। यही आंतरिक प्रेरणा है जो सबको निज घर वापस ले जाती है। मनुष्य को छोड़कर इस सृष्टि के सभी पदार्थ और जीव स्वाभाविक रूप से ही अपनी मूल प्रवृत्ति ते का अनुसरण करते हैं। जिस प्रकार सपना देखने वालों को सपने में चुनने का अधिकार नहीं होता, उसी प्रकार अन्य प्राणियों को भी चुनने का अधिकार नहीं होता। केवल मनुष्य ही चुन सकता है। अपनी स्वतंत्र इच्छा से वह अपनी मूल प्रवृत्ति से दूर जाने का निर्णय ले सकता है और वास्तव में ऐसा वह खुद को तथा दूसरों को पीड़ा पहुंचाकर ही करता है। लेकिन एक अंतर्ज्ञानी गुरु की सहायता से वह अपने ते की खोज करके खुद को ताओ के साथ जोड़ सकता है।
मनुष्य का ते अनोखा है। अन्य प्राणियों का ते ताओ के केवल कुछ पहलुओं को प्रकट करता है, लेकिन हर किसी के अंदर ताओ को पूर्ण रूप से प्रकट करने की क्षमता है। ताओ मनुष्य के अंदर बिना किसी बाधा के प्रवाहित हो सकता है। ऐसा होने पर ते पूरी तरह प्रकट होता है और मनुष्य का हर भाव, विचार तथा कर्म और कुछ नहीं, बस ताओ का ही प्रकट रूप है। ऐसा व्यक्ति सही अर्थों में मनुष्य है और उसमें ते स्वाभाविक रूप से सभी मानवीय सद्गुणों, दया, सच्चाई, संतोष, धैर्य, नम्रता और क्षमा भाव के रूप में उभर आता है, जिसके अंतर में ताओ प्रकट है, जिसका ते ताओ के साथ एक रूप है, वही संत है। प्रसिद्ध कवि तथा आई चिंग के जानकार शाओ यांग जीवन काल ईसा पूर्व 1011 से 1077 कहते हैं कि ते की इस पूर्ण अवस्था को प्राप्त करने का सामर्थ्य प्रत्येक व्यक्ति के अंदर है। सृष्टि की योजना में मनुष्य को सबसे ऊँचा पद प्राप्त है, क्योंकि उसके अंदर सभी योनियों के मूल तत्व समाये हुए हैं। मनुष्य में सभी पदार्थों के गुण पूरी तरह से मौजूद हैं। जो चेतना धरती और आकाश में है, वही मनुष्य में भी है। इसलिए जब कोई खुद को धोखा देता है तो वह धरती और आकाश को धोखा दे रहा है। उसे सावधान हो जाना चाहिए। सतपुरुष। संत के लिए प्रयोग होने वाला सबसे आश्चर्यजनक शब्द है जनरन, जिसका शाब्दिक अर्थ है सतपुरुष, निष्ठावान व्यक्ति या खरा व्यक्ति। जिस श्रोता के लिए ताओ मत नया है, वह आगे दिए इस कथन को सुनकर दुविधा में पड़ सकता है। इसलिए सत्पुरुष अंतर आत्मा का सहारा लेकर अपनी इच्छा से मूल तत्व की ओर लौट जाते हैं और इस प्रकार वे पूर्णता को प्राप्त कर लेते हैं। यदि हम इस बात को मानते हैं कि ताओ संत सत्पुरुष हैं, तो हम दुविधा में पड़ सकते हैं कि फिर हम सब क्या हैं। संत को सत्पुरुष कहने का अर्थ है कि संत उस अवस्था को प्राप्त कर चुके हैं जो प्रत्येक मनुष्य की स्वाभाविक अवस्था है या जिसे प्राप्त करने की क्षमता उसमें है।
संतजन ताओ के साथ जुड़ चुके होते हैं और ऐसा करने की क्षमता प्रत्येक व्यक्ति में है। संत सार रूप में इस मार्ग के साथ जुड़े होते हैं। संत महात्माओं के बारे में वुनत्स कहते हैं, उनका सर्वश्रेष्ठ गुण अर्थात ते धरती और आकाश का मार्ग अर्थात ताओ है। इसीलिए उन्हें सत्पुरुष कहा जाता है, क्योंकि Sant Tao का साकार रूप है, इसलिए उनके गुण और कार्य भी ताओ के गुणों और कार्यों के समान होते हैं। वास्तव में ताओ मत की रचनाओं में एक ही गद्यांश अथवा पैराग्राफ में अक्सर ताओ और संत दोनों को एक दूसरे का पर्याय अथवा एक जैसा मानकर बात की गई है। मानो एक के बारे में कही गई बात दूसरे पर भी उतनी ही लागू हो जाती है। कुछ पद्यांशों में तो यहाँ तक कहा गया है, ताओ का कहना है, जिसका अभिप्राय है लाओत्स का कहना है। लाओत्स को कई नामों से जाना जाता है, जैसे कि प्रभु लाओ, परम पुरातन प्रभु, यहाँ तक कि उन्हें महान ताओ भी कहा गया है। सबसे श्रेष्ठ पुरातन स्वामी अर्थात प्रभु लाओ मूल शून्य अवस्था के पूर्वज स्वामी हैं। वह अनादि से उत्पन्न हुए, उस आकारण से प्रकट हुए। वह दस हजार मार्गों के पहले से मौजूद थे। उनका अस्तित्व मूल शक्ति अर्थात ची से भी पहले से था। वह इतने विशाल हैं कि उनसे परे कुछ भी नहीं है, इसलिए उनका नाम महान ताओ है। हमारी वास्तविक पहचान क्या है? यदि गूढ़ ज्ञान से संपन्न संत सतगुरु वास्तव में सत्पुरुष हैं, तो इसका अर्थ यह है कि शिष्य भी अपने गुरु के समान सत्पुरुष बन सकते हैं। वे ऐसा अपनी मूल प्रकृति की ओर वापस ले जाने वाले मार्ग पर चलकर करते हैं। ताओ मत में मनुष्य के मौलिक और जन्मजात स्वभाव को निर्मल और उत्तम माना गया है, जो किसी कलंक द्वारा दूषित नहीं है। आई चिंग के शब्दों में, परमात्मा ने मनुष्य को जन्मजात नेक स्वभाव दिया है, जो उसकी सभी गतिविधियों में उसका मार्गदर्शन करता है। अपनी इस आंतरिक दिव्य चेतना के प्रति प्रेम होने के कारण वह निर्मल सहज अवस्था प्राप्त कर लेता है, जो उसे सही कर्म करने की आंतरिक प्रेरणा देती है।
इसके पीछे स्वार्थ या पुरस्कार पाने का कोई गुप्त विचार नहीं होता। इस स्वाभाविक विश्वास द्वारा सर्वोच्च सफलता प्राप्त हो जाती है। इसलिए ताओ मत में सत्पुरुष बनने की प्रक्रिया का वर्णन इस प्रकार किया गया है कि केवल वे बाधाएँ हटा दी जाएँ जो व्यक्ति को अपने जन्मजात दिव्य स्वभाव को पहचानने से रोकती हैं। ताओ संतों की चिंग जिंग जिंग परंपरा की संस्थापिका सोन बुअर ने इस सत्य का वर्णन प्रकृति से लिए गए साधारण प्रतीकों द्वारा किया है। कंटीली झाड़ियों को काट देना चाहिए, यहाँ तक कि अंकुर भी हटा देने चाहिए। मूल में से सहज ही खिल उठेगा एक सुंदर सा कमल का फूल। एक दिन अचानक ही प्रकट होगा एक नूरानी स्वरूप। तब तुम जान जाओगे कि तुम स्वयं ही वह हो। जवान जत से ली गई यह कहानी इस बात को स्पष्ट करती है। एक बार पीत सम्राट च्यूत्स के पहाड़ों पर ताकवाए की यात्रा के लिए निकले और रास्ता भटक गए। ध्यान दें, ताकवाए का शाब्दिक अर्थ है मिट्टी का बड़ा सा ढेला। ताओ मत में इसका अर्थ है जीव की मूल प्रकृति, उसकी जन्मजात सहजता। इस कहानी में पीत सम्राट की ताकवाई की यात्रा उनके मूल सहज अवस्था में लौटने का प्रतीक है। उन्होंने एक किसान बालक को घोड़े चराते हुए देखा और उससे सही रास्ते के बारे में जानकारी ली। यह जानकर कि बालक च्यूत्स के पहाड़ों और ताकवई के बारे में सब कुछ जानता है, पीत सम्राट इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने तुरंत उससे पूछा, तुम बुरा तो नहीं मानोगे यदि मैं तुमसे पूछूँ कि राज्य पर शासन कैसे करना चाहिए? लड़के ने उत्तर दिया कि राज्य पर शासन करना घोड़े चराने से कुछ खास अलग नहीं है। जो चीज़ घोड़ों के लिए हानिकारक है, उसे छोड़ दो, बस इतना ही करना है। सम्राट ने ज़मीन पर सिर रखकर उसके आगे शीश नवाया और उस बालक को दिव्य गुरु कहकर संबोधित किया। पीत सम्राट स्वयं एक संत थे, इसलिए वह उन सभी सद्गुणों के साकार रूप थे जो ताओ के अनुयायियों को प्रिय हैं। हम उन्हें यहाँ प्रकृति के समीप पहाड़ी इलाके में देखते हैं। वह बिना किसी दिखावे के एक साधारण ग्रामीण बालक को भी आदरपूर्वक संबोधित करते हैं। यह महान सम्राट इतने सहज हैं कि वह बालक दिल खोलकर उनसे बात करता है और सम्राट के राजसी दबदबे से तनिक भी नहीं घबराता। यह कहानी ताओ के दृष्टिकोण को प्रस्तुत करती है कि किस प्रकार कोई भी व्यक्ति ताओ को विकसित करके, ते को पूर्ण रूप से प्रकट करके संत बन सकता है। जिस प्रकार किसान बालक को केवल बाधाएँ दूर करनी होती हैं और घोड़े अपना मार्ग ढूंढ लेते हैं, उसी प्रकार जब बाधाएँ हट जाएँगी, तब प्रत्येक व्यक्ति को भी अपने जन्मजात नेक स्वभाव का पता चल जाएगा। इस प्रकार ताओ के अनुयायियों के अनुसार प्रत्येक मनुष्य का मूल स्वभाव पूरी तरह निर्मल है और ताओ के अनुरूप है। वुंतज में लाओत्स का हवाला देकर यह बात स्पष्ट की गई है कि जीव किस प्रकार अपनी मूल अवस्था से बहुत दूर चले गए हैं। वह कहते हैं कि इस तरह मलिन होने का कारण है लंबे समय तक विषय भोगों में लिप्त रहना और इच्छाओं को पूरा करने में लगे रहना। जब लोग अपनी इच्छाएँ पूरी करने में लगकर अपने मूल स्वभाव को भूल जाते हैं, तब उनके कर्म कभी भी सही नहीं होते। अगर इस ढंग से राज्य को चलाया जाए तो वहाँ अशांति फैल जाएगी। यदि लोग खुद भी इस ढंग से चलने लगेंगे तो इसका परिणाम पतन होगा। इसलिए जो मार्ग अर्थात ताओ की ओर ध्यान नहीं देते, उनके पास अपनी मूल अवस्था में लौटने का कोई साधन नहीं होता। जो इस बात को नहीं समझते, वे शांत और निर्मल नहीं हो सकते। आरंभ में मनुष्य के मूल स्वभाव में कोई विकार या मलिनता नहीं होती, किंतु लंबे समय तक भौतिक पदार्थों में लिप्त रहने के कारण यह आसानी से बदल जाता है। इसलिए हम अपनी मूल अवस्था को भूल जाते हैं और दिखावा करने में लग जाते हैं।
दूसरे शब्दों में, जब हम ताओ के प्रति सचेत यानी जागृत हो जाते हैं, तब हम अपनी असली अवस्था में लौट आते हैं। उस समय ते अपने आप ही सच्चाई, सहजता, दया और विनम्रता के रूप में प्रकट हो जाता है। ताओ के साथ एक होकर हम पूर्ण हो जाते हैं। हम पूरी तरह सहज हो जाते हैं और अपने अंतर में तथा इस संसार में सहज और शांत बने रहते हैं। वर्तमान अवस्था में हमारी समस्या यह है कि हम अपनी स्वाभाविक अवस्था को भूल गए हैं और दिखावा करने लगे हैं। अपने मूल की ओर लौटना। ताओ को विकसित करने के मार्ग को अक्सर मूल की ओर लौटना कहा जाता है। प्रकृति में पौधे का वह भाग जो दिखाई नहीं देता, जड़ होता है। यह भाग सुंदर फूल, पत्तों और फल की तुलना में शोभा रहित, साधारण और धूल मिट्टी से सना होता है। लेकिन पौधे के पोषण का आधार जड़ ही है। बसंत ऋतु में धरती से अंकुर फूटता है, बढ़ता है और इसमें से दो पत्ते निकलते हैं। धीरे-धीरे इसमें बहुत सी शाखाएँ और पत्ते निकलते हैं और यह फैलने लगता है। इस प्रकार एक पौधे के सामान्य विकास में ऊर्जा का प्रवाह जड़ से ही ऊपर की ओर अनगिनत पत्तों तक पहुँचता है। पतझड़ के मौसम में पौधे में ऊर्जा का यह स्वाभाविक प्रवाह पत्तों की नोक से वापस तने से होकर जड़ तक पहुँचता है, जहाँ सर्दी के मौसम में यह ऊर्जा संचित रहती है। ताओ का एक कुशल अनुयायी वह है जिसने अपनी ऊर्जा के प्रवाह को बाहर से मोड़कर अंतर्मुख कर लिया है और उसे अपने मूल की ओर वापस लौटा दिया है। ताओ मत में सहज बने रहने और प्रकृति के निकट रहने पर बल दिया गया है और इसे पौधे के उदाहरण द्वारा बड़े सुंदर ढंग से दर्शाया गया है। पौधे की जड़ की तरह संत भी छिपे रहना चाहते हैं। वे उन स्थानों पर रहते हैं जिन्हें लोग निचले दर्जे का मानते हैं। हालाँकि प्रत्येक मनुष्य का मूल स्रोत या आधार ताओ ही है। इसी प्रकार ताओ को जननी भी कहा जाता है। जो भी अस्तित्व में है, ताओ ने उसे जननी के समान ही जन्म दिया है।
एक माता की तरह ताओ भी सृष्टि के विविध पदार्थों तथा जीवात्माओं का पोषण और देखभाल करता है। ताओ मत में स्त्री रूप में दी गई यह तुलना अन्य धर्मों की पुरुष रूप में दी गई तुलना के विपरीत है, जहाँ सृष्टिकर्ता और पालनकर्ता को पिता अथवा स्वामी कहा गया है, किंतु दोनों का अभिप्राय एक ही है। स्त्री पुरुष पर ध्यान ना देते हुए अन्य शब्दों का प्रयोग करें तो ताओ सृष्टि का रचयिता, पालनहार या पूर्वज है, जिसके द्वारा हमें अपना जीवन विरासत में मिला है। इसलिए संतों को कभी-कभी आदि पूर्वज अथवा एकमात्र पूर्वज कहा गया है। पूर्वज का अर्थ वह स्रोत है जिससे हम सभी उत्पन्न हुए हैं और आदि पूर्वज का अर्थ है कि संत स्वयं मूल, स्रोत या प्रारंभ हैं या फिर उसके साथ एक रूप हो गए हैं।